किसी भी लाइव स्ट्रीमिंग चैनल के लिए सबसे इंपॉर्टेंट फिगर्स में से एक होती है उसकी करंट वॉचिंग। यही एक ऐसा नंबर है, एक ऐसी फिगर है जो कि स्ट्रीमर को पुश करती है, थोड़ा सा इंस्पायर करती है, उसका मोरल बूस्ट करती है कि उसको ज़्यादा एफर्ट पुट इन करना है स्ट्रीमिंग में, अपने कंटेंट को और ज़्यादा एंटरटेनिंग बनाना है, मज़ेदार बनाना है। और थोड़ी थोड़ी देर में हम लोग ऐसा होता है कि जो स्ट्रीमर्स होते हैं वो एक निगाह मार ही लेते हैं कि इस टाइम पे करंट वॉचिंग कितनी है, कितने भाई लोग जुड़े हुए हैं, देख रहे हैं। तो इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग ऐड करेंगे अपनी लाइव स्ट्रीम में हमारी जो करंट वॉचिंग है, और ये रियल टाइम में अपडेट भी होती रहेगी। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा और आपको पसंद आएगा। जल्दी से शुरू करते हैं वीडियो। तो भाई लोग कैसे हैं आप सभी? I hope सभी ज़बरदस्त जिंदाबाद हमेशा की तरह। Welcome to bloody hell gaming. और थोड़े टाइम पहले हम लोगों ने चैनल पे अपने एक वीडियो डाला था कि कैसे हम लोग अपनी लाइव स्ट्रीम में जो लाइक्स हैं उनको रियल टाइम में काउंट कर सकते हैं और शो कर सकते हैं अपनी लाइव स्ट्रीम पे। उस वीडियो को बहुत प्यार मिला आपका, इसके लिए शुक्रिया। और जो भाई लोग मिस कर गए हैं, ऊपर I card में लिंक है, चेकआउट करिएगा वीडियो को। तो इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं कि सबसे पहले तो चलते हैं किसी स्ट्रीमर के पास जिसकी वॉचिंग फ्लक्चुएट हो रही हो, बड़ी वॉचिंग हो। तो ओपन करते हैं वेब ब्राउज़र और इस टाइम पे स्ट्रीम करते हैं ड्रैको भाई। क्लिक करते हैं और चलते हैं ड्रैको भाई की स्ट्रीम पे। तो यहाँ पे मेरे ख्याल हाँ लाइव हैं अभी, ओके। तो यहाँ पे हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को जो ये जो URL है ऊपर स्ट्रीम का, इसको करना है कॉपी, और एक दूसरी वेबसाइट पे हम लोग चलेंगे जिसका इस्तेमाल हम लोग पहले भी कर चुके हैं और उसका नाम है youtubelikecounter.com। आप चाहें तो वीडियो पॉज करके देख सकते हैं URL, वैसे सिंपल नाम है youtubelikecounter.com। और यहाँ पे हम लोगों को क्या करना है कि ये जो URL की जगह है यहाँ पे हम लोगों को अपनी लाइव स्ट्रीम का URL paste करना है। और ये आपको हर बार करना पड़ेगा, जस्ट because कि जितनी बार भी हम लोग लाइव जाते हैं अलग अलग लाइव स्ट्रीम के URL अलग अलग होते हैं। तो ये डालने के बाद आप देखिए कि ऊपर जो है वो यहाँ पे रियल टाइम में जो डाटा है वो अपडेट हो रहा है, कितने लाइक्स हैं, डिसलाइक्स हैं और कितनी वॉचिंग है अभी। तो इस पेज का जो URL है ऊपर जो ये दिखाई दे रहा है, इसको हम लोग कॉपी करते हैं और अब हम मूव करेंगे OBS की स्क्रीन पे और वहाँ पे इसको इस्तेमाल करेंगे एज ए डाटा शो करने के लिए अपनी लाइव स्ट्रीम पे। तो भाई लोग आ गए हैं OBS के इंटरफेस पे। हम लोग यहाँ पे एक सोर्स ऐड करेंगे। क्लिक करता हूँ मैं सोर्सेज में प्लस वाले साइन पे और चूज़ करता हूँ ब्राउज़र, और नाम इसका ये रहने दे रहा हूँ, आप चाहें तो रख सकते हैं। और यहाँ पे हम लोगों को URL paste करना है जो हम लोगों ने साइट पे से कॉपी किया है, वो लाइक काउंटर वाली जो साइट पे से कॉपी किया है, पेस्ट करते हैं इसको। और यहाँ पे विड्थ और हाइट हम लोग पूरी पूरी रखेंगे 1920 by 1080, just because कि हम लोगों को थोड़ा सा स्ट्रेच आउट करना पड़ेगा डाटा को।
और जब आप क्लिक करेंगे ओके पे तो आप ये देखेंगे कि जो कैनवस है हमारा उस पर वही वेब पेज जो है शो हो रहा है। लेकिन हम लोगों को इतना बड़ा वेब पेज नहीं चाहिए, हम लोगों को केवल जो वॉचिंग वाला पोर्शन है वो चाहिए, ये वाला पोर्शन चाहिए। तो हम लोग थोड़ा सा क्रॉप करेंगे इसको। उसके लिए हम लोग फिल्टर्स का इस्तेमाल करेंगे। राइट क्लिक करते हैं और चूज़ करते हैं फिल्टर्स, और फिल्टर में हम लोग पहला फिल्टर जो इस्तेमाल करने वाले हैं वो होगा क्रॉप पैड। तो मैं क्लिक करता हूँ क्रॉप पैड पे और कुछ प्री डिफाइंड वैल्यूज़ मैं डाल रहा हूँ यहाँ पे। आप चाहें तो ऐसे कैसे इनको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये है 400, 300, 1390 और 670। तो इस तरीके से अभी शो हो रही है। ये जगह थोड़ी सी आप जो देख रहे हैं इस वजह से छोड़ा है मैंने कि हो सकता है आपकी वॉचिंग जो है 10,000 प्लस हो जाए। I hope आप सभी की वॉचिंग जल्दी से 10,000 प्लस हो जाए, तो उसलिए ये गैप थोड़ा सा छोड़ा है। लेकिन अभी आप देखें कि ये जो डाटा हमारे पास है इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये वाइट बैकग्राउंड है पीछे, हम लोगों को इसको रिमूव करना है, इसको ट्रांसपेरेंट बनाना है। तो उसके लिए कुछ और फिल्टर्स हम लोग इस्तेमाल करने वाले हैं। यहाँ पे राइट क्लिक करते हैं, चूज़ करते हैं फ़िल्टर, और पहला फ़िल्टर हम लोग जो यूज़ करने वाले हैं वो होगा क्रोमा की। क्लिक करते हैं क्रोमा की पे, ओके। कलर चूज़ करते हैं, पहले कलर हम लोग रखते हैं मजेंटा, और यहाँ पे हम लोगों को दो वैल्यूज़ को मैक्सिमाइज़ करना है, ओपेसिटी और कॉन्ट्रास्ट को मैक्सिमाइज़ करना है, और बाकी सारी वैल्यूज़ हम लोगों को स्लाइड डाउन कर देनी है बिल्कुल ज़ीरो पे। और आप ये देख रहे हैं कि जैसे जैसे मैं चेंज कर रहा हूँ वैसे वैसे जो ये डाटा है और ज़्यादा ईजीली विजुअल है। हम लोग क्लिक करते हैं, अगला फिल्टर हम लोग यूज़ करेंगे कलर की, ओके। और यहाँ पे हम लोगों को जो कलर टाइप है उसको चूज़ करना है कस्टम कलर में वाइट। मैं करता हूँ सेलेक्ट कलर और चूज़ करता हूँ वाइट, ओके। और इतना करने के बाद हम लोग क्या करेंगे कि जो सिमिलरिटी है उसको ज़ीरो कर देंगे और स्मूथनेस को मैक्सिमम कर देंगे। आप ये देखिए डाटा और अच्छी तरीके से विजिबल है। और फाइनली एक आखिरी फिल्टर यहाँ पे हम लोग चूज़ करने वाले हैं colour correction, and this will be all. और यहाँ पे हम लोग को क्या करना है, गैमा को करना है ज़ीरो और कॉन्ट्रास्ट को करना है फुल, that's it. और ये आपकी करंट वॉचिंग है, और जैसे जैसे लाइव पे आपकी वॉचिंग चेंज होगी वैसे वैसे यहाँ भी रियल टाइम में वॉचिंग आप देख रहे हैं बराबर अपडेट हो रही है। अगर आप चाहें कि ये जो ऊपर आई वाला साइन है यहाँ पे आप कुछ वॉचिंग या ऐसा कुछ लिखें या यूट्यूब का कोई सिंबल लगाएं ऐसा कुछ हो, तो आप चाहें तो टॉप पे से इसको और ज़्यादा क्रॉप कर सकते हैं। मैं फटाफट से करके दिखाता हूँ। फिल्टर्स और क्रॉप पैड में जाके जो टॉप की वैल्यू 300 है उसको अगर हम लोग let's say 320 कर देते हैं तो वैल्यू 370 करने के बाद आप ये देख रहे हैं कि ऊपर आई वाला सिंबल जो है वो गायब हो गया है। आप चाहें तो ऊपर कोई टेक्स्ट सोर्स लगा के watching या कुछ ऐसा लिख के जो आप ठीक समझे यहाँ पे उसको डिस्प्ले कर सकते हैं। अगर आप में से कुछ भाई लोग मिस कर गए हैं कि आप अपनी लाइव स्ट्रीम पे रियल टाइम सब्सक्राइबर काउंट कैसे शो कर सकते हैं, तो उसका भी लिंक ऊपर I card में दे रहा हूँ मैं, चेकआउट करिए उस वीडियो को। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो और यूज़फुल लगा हो तो फटाफट से लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल अभी तक नहीं किया है तो, और वो घंटा आपको ज़रूर बजा देना है क्योंकि आपको पता है कि सारा चमत्कार उसी से होता है। जब भी एक नई वीडियो आती है वो घंटा बजता है और आप लोगों को पता लग जाता है कि वीडियो आ गई है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।